हेलो नमस्कार डियर स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का NEET SHASTRA के इस ऑनलाइन काउंसलिंग प्लेटफॉर्म पर। आज की वीडियो में बात करने वाले हैं Uttar Pradesh के टॉप 10 मेडिकल कॉलेजेस के बारे में। कौन है ये top 10 मेडिकल कॉलेजेस, रैंकिंग जो है ये कॉलेज के प्रीवियस कट ऑफ के बेसिस पे, कॉलेज के इंफ्रास्ट्रक्चर, फैसिलिटीज़, कौन कौन से आ, खास बातें हैं, उन सबको कंसिडर करते हुए कॉलेज को नंबर 10 से लेकर नंबर 1 तक रैंक किया गया है। एक बात आपको समझने की ज़रूरत है कि कॉलेज की जो रैंकिंग है ये आपके अपने हिसाब से भी आप प्लेस कर सकते हो, जैसे जीएसवीएम और आरएमएल। आरएमएल लखनऊ और जीएसवीएम, इन दो कॉलेजेस में बच्चों को बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन रहता है। कुछ चीज़ें हैं जो आरएमएल में बेटर हैं, कुछ चीज़ें हैं जो जीएसवीएम में बेटर हैं। तो इन दोनों चीज़ों को कंसिडर करते हुए आप अपने हिसाब से भी काउंसलिंग को अपने हिसाब से अपने कॉलेज को आप चूज़ कर सकते हो। साथ ही में थोड़ा सा अगर और बात करना डिटेल में अगर आप समझना चाहते हैं कि आरएमएल और जीएसवीएम में क्या क्या अंतर है, तो मैं आपको बताऊं जीएसवीएम ज़्यादा पुराना कॉलेज है, ज़्यादा रेप्यूटेड है, लेकिन इंफ्रास्ट्रक्चर और फैसिलिटीज़ जो है ज़्यादा बेटर आपको राम मनोहर लोहिया मिलेंगे, क्योंकि 2017 का कॉलेज है, बहुत बेटर फैसिलिटीज़ है। उसी के साथ साथ एक छोटी सी प्रॉब्लम है कि जीएसवीएम जो है वहाँ पे आपको कॉलेज का इंफ्रास्ट्रक्चर अच्छा नहीं मिलता, लेकिन कॉलेज का कैंपस एरिया बहुत बड़ा है, कॉलेज में अच्छे लेवल पे फेस्ट होते हैं, फेस्टिवल्स होते हैं, कल्चरल इवेंट्स होते हैं। राम मनोहर लोहिया में ये सारी चीज़ें कम होती हैं या नहीं के बराबर होती हैं। इसके अलावा राम मनोहर लोहिया में हॉस्टल की थोड़ी सी प्रॉब्लम, आप हॉस्टल जो है कॉलेज से काफ़ी दूर है तो बसेस के थ्रू आपको आना जाना पड़ता है। ये कुछ डिसएडवांटेजेस हैं, तो इनको कंसिडर करते हुए आप अपने हिसाब से चॉइस फिलिंग कर सकते हो। बाकी अगर आपको डिटेल में समझना है सारे कॉलेजेस के बारे में तो आप हमें कॉल कर सकते हैं, हम आपको डिटेल में हर एक कॉलेज की ऑन ग्राउंड रिपोर्ट बताएंगे ताकि चॉइस फिलिंग आपको बहुत ज़्यादा ईजी हो सके। सबसे पहले है आपका टेन नंबर पे, टेन नंबर पे आपका है सैफई का मेडिकल कॉलेज, ठीक है, Uttar Pradesh, type of institute government है, एड्रेस इसका, डिस्ट्रिक्ट, एक सेकेंड, ठीक है, इस्टेब्लिशमेंट इसका 2006 में हुआ है, ठीक है, और ट्यूशन फीस 42,000 पर ईयर है, हॉस्टल अवेलेबल है और इसका एफिलिएशन है अटल बिहारी वाजपेयी मेडिकल यूनिवर्सिटी से, ठीक है। ये है कॉलेज की कुछ इमेजेस आपके सामने, सैफई के कॉलेजेस की कुछ इमेजेस हैं, ठीक है। इसके बाद बात कर लेते हैं नंबर 9 पे आपका आ जाता है बीआरडी मेडिकल कॉलेज, ठीक है। बीआरडी को और आप ऊपर भी रख सकते हो, बीआरडी की कुछ फैसिलिटीज हैं जो बहुत ज़्यादा बेटर हैं, तो बीआरडी को आप अपने हिसाब से ऊपर भी कर सकते हो, ठीक है। बीआरडी के बारे में खास बात यह है कि जब आप एडमिशन लेने वहां पे जाते हो तो 42,000 रुपीज़ की जो फीस है वो आपको थ्रू ऑनलाइन पेमेंट, चाहे यूपीआई की, यूपीआई से या आप बैंक जो है आप अपने डेबिट कार्ड की मदद से आपको पेमेंट करना होता है, लेकिन आपको ऑनलाइन पेमेंट करना पड़ता है, आपको फीस जो है वो कैश या चेक में एक्सेप्ट नहीं होता है, तो ये बात याद रखना है एडमिशन लेने टाइम पे। इसके अलावा 1972 का बहुत पुराना कॉलेज है, रेप्यूटेड कॉलेज है। और बीआरडी मेडिकल कॉलेज की खास बात यह है कि यहाँ पे इनकी अपनी यूनिवर्सिटी है, दीनदयाल उपाध्याय गोरखपुर यूनिवर्सिटी जिसको हम कहते हैं, ये अपनी खुद की अपनी यूनिवर्सिटी है बीआरडी मेडिकल कॉलेज की, ठीक है। ये है कॉलेज की कुछ इमेजेस, ठीक है। अब आगे चलते हैं, नंबर एट पे तो यहाँ पे आपका आता है सरोजनी नायडू मेडिकल कॉलेज, ठीक है, जो आपका आगरा में है, एस एन मेडिकल कॉलेज 1955 का कॉलेज है, बहुत पुराना कॉलेज है, रेप्यूटेड कॉलेज है, ठीक है। 36,000 पर ईयर इसकी फीस और इसका affiliation B R Ambedkar university Agra से है, आगरा यूनिवर्सिटी इसका एफिलिएशन है। ये है कॉलेज की कुछ इमेजेस, ये है आपकी S N medical college Agra की इमेजेस। इसके बाद फिर हम बात कर लेते हैं नंबर सेवेंथ पे। नंबर सेवेंथ पे आपका है जिम्स नोएडा। नोएडा को आप नीचे भी रख सकते हो, लेकिन क्योंकि ज़्यादा बेटर कनेक्टिविटी है दिल्ली के से, ठीक है, दिल्ली से काफ़ी पास है ये कॉलेज, इसलिए इसको ऊपर रखा जाता है, लोग प्रेफर करते हैं। इंफ्रास्ट्रक्चर बहुत अच्छा है, कॉलेज का कैंपस बहुत बड़ा है, गौतम बुद्ध नगर में है इसका, ठीक है। 2019 में स्टैब्लिश हुआ था, 2019 में टोटल सेवन मेडिकल कॉलेजेस आए, तो उसमें सबसे टॉप पे आपका जिम्स नोएडा ही रहता है हर बार। फीस इसकी थोड़ी सी हायर साइड पे है, eighty three thousand six hundred rupees per year की फीस है और इसका affiliation Atal Bihari Vajpayee medical, medical university से है। पहले जो भी कॉलेजेस आए थे 2019 में, इन सबका एफिलिएशन केजीएमसी से था, लेकिन 2020 बैच के बाद मतलब 21 से जो भी बैचेस एडमिशन लिए हैं 2021 से, उन सब का एफिलिएशन हो गया है अटल बिहारी वाजपेयी मेडिकल यूनिवर्सिटी से। कॉलेज की ये है कुछ इमेजेस, ठीक है, बहुत ही ब्यूटीफुल कॉलेज है, बहुत ही अच्छा कॉलेज है, ठीक है, बहुत ही बड़ा कैंपस है, सारी फैसिलिटीज अच्छी है, बेटर फैसिलिटीज है यहाँ पे। इसके बाद बात कर लेते हैं नंबर सिक्स पे। तो नंबर सिक्स पे आपका है L L R M Meerut, Lala Lajpat Rai memorial medical college L L R M Meerut का, ठीक है। पुराना कॉलेज है, रेप्यूटेड है, लेकिन थोड़ा सा इंफ्रास्ट्रक्चर की दिक्कत है, ठीक है। 1966 का कॉलेज है, 43,000 पर ईयर इसकी फीस है, चौधरी चरण सिंह यूनिवर्सिटी से इसका एफिलिएशन है, ठीक है। ये है कॉलेज के कुछ इमेजेस, ठीक है। देखो थोड़ा सा पुराना एलटी मिलेगा आपको, थोड़ी सी फैसिलिटीज कम मिल सकती हैं, लेकिन कॉलेज ओवरऑल बहुत अच्छा है, ठीक है। तो ये रहा एल एल आर एम मेरठ। अब इसके बाद नंबर फाइव पे है आपका महारानी लक्ष्मीबाई एम एल बी झांसी। इसको नीचे भी रख सकते हो क्योंकि इंफ्रास्ट्रक्चर और इन सब मामलों में झांसी की कंडीशन बहुत ज़्यादा अच्छी नहीं है, ठीक है। ये भी आपका 1968 का कॉलेज है, पुराना कॉलेज है, 42,000 पर ईयर इसकी फीस है और इसका एफिलिएशन है बुंदेलखंड यूनिवर्सिटी से। ये रहा कॉलेज, कॉलेज की कुछ इमेजेस, ठीक है। ये रही कॉलेज की इमेजेस एम एल बी झांसी की, ये इमेजेस आपके सामने, ठीक है। इसके बाद कर लेते हैं नंबर फोर पे। अब टॉप फोर मेडिकल कॉलेजेस में सबसे पहले देखो मोतीलाल नेहरू है, ठीक है। इसको फोर्थ या फिफ्थ पोजीशन पर हमेशा रख सकते हो आप, मोतीलाल नेहरू मेडिकल कॉलेज, ठीक है। कॉलेज की ये है डिटेल्स, 1961 का कॉलेज है, फीस इसकी 36,000 पर ईयर है, इसका एफिलिएशन भी आपका अटल बिहारी मेडिकल यूनिवर्सिटी से। ये है कॉलेज की इमेजेस। कॉलेज का कैंपस अच्छा है, ओवरऑल बहुत बड़ा है, ठीक है। और जो एसोसिएटेड हॉस्पिटल है, जो हॉस्पिटल जो कॉलेज एसोसिएटेड करीब करीब आपका आ, वन किलोमीटर के डिस्टेंस पे, थोड़ा सा वॉकिंग डिस्टेंस पे है, तो आप इंजॉय कर सकते हो वहाँ से कॉलेज से लेके अपने हॉस्पिटल तक की जर्नी को। इसके बाद फिर आपका है जी एस वी एम कानपुर, ठीक है। जी एस वी एम कानपुर 1955 का एस्टेब्लिश्ड कॉलेज है, 36,000 पर ईयर इसकी फीस है और इसका एफिलिएशन है आपका इसका एफिलिएशन आपका कानपुर यूनिवर्सिटी से, ठीक है, C S J M university Kanpur. इसके बाद फिर आपके ये रहा जी एस वी एम की इमेजेस, ठीक है। थोड़ा सा पुराना कॉलेज है, इंफ्रास्ट्रक्चर वाइज थोड़ा सा लैक करता है, लेकिन बाकी सारी फैसिलिटीज़ में कोई कमी नहीं है। हॉस्टल की कंडीशन थोड़ी बुरी है। आगे चलते हैं, इसके बाद फर्स्ट ईयर में हॉस्टल भी नहीं अलॉट होता है, ठीक है, सॉरी फर्स्ट ईयर में हॉस्टल उनको नहीं अलॉट होता है जो लोग कानपुर के लोकल है, मतलब जो लोकल कैंडिडेट है उनको हॉस्टल अलॉट नहीं होता। इसके बाद फिर आपका सेकंड नंबर पे है डॉक्टर राम मनोहर लोहिया, 2017 का है, 18,000 पर ईयर की फीस है। इसका एफिलिएशन भी अटल बिहारी वाजपेयी मेडिकल इंस्टीट्यूट से है। राम मनोहर लोहिया की इमेजेस देख लो आप, ठीक है। कॉलेज बहुत सुंदर है, बहुत प्यारा है, लेकिन छोटे से एरिया में है तो थोड़ा सा स्पेस की प्रॉब्लम है। हॉस्टल जो है सेकंड ईयर से कॉलेज के दूर है, 8-10 किलोमीटर की डिस्टेंस पे, तो बसेस के थ्रू ट्रैवल करना पड़ता है। नंबर वन पे जानते हो किंग जॉर्ज मेडिकल यूनिवर्सिटी 1911 में, ठीक है, 54,600 इसकी फीस है और इसका एफिलिएशन के जी एम सी से ही है, ठीक है। इमेजेस आप देख ही रहे हो, हमेशा से देखते आए हो के जी एम सी की। तो यहाँ पे ये रही सारी डिटेल्स Uttar Pradesh के टॉप 10 मेडिकल कॉलेजेस की। बात कर लेते हैं, अगर आप Personalised Counselling Services चाहते हो, अगर आप चाहते हो कि आपको डिटेल में हर एक कॉलेज की प्रोफाइल मिले, कॉलेज को और आप बेटर तरीके से समझ सको, कॉलेज की ऑन ग्राउंड रिपोर्ट वहाँ से पढ़ रहे आपके मेडिकल स्टूडेंट से, मेडिकल सीनियर से आप जान सको, और Personalised Counselling Services में अगर आप हेल्प लेना चाहते हो तो आप जरूर से जो नंबर दिख रहा है आप उस पर कॉल कर सकते हो या WhatsApp कर सकते हो। फर्स्ट कंसल्टेशन हम हमेशा फ्री देते हैं अपने सारे क्लाइंट्स को। इसके अलावा फर्दर अगर आपको ठीक लगता है तो आप अपने काउंसलर से बात करके अपनी चीज़ों को आगे प्रोसीड कर सकते हो। NEETSHAStra की खास बात यह है कि जब आप Personalised Counselling Services लेते हो तो सिर्फ एक या दो बार या पांच बार नहीं, आप अनलिमिटेड नंबर आप, अनलिमिटेड नंबर ऑफ टाइम्स आप कॉल कर सकते हो, मैसेज कर सकते हो और अपनी क्वेरीज को सॉल्व कर सकते हो और ऑथेंटिक डेटा के साथ अपनी प्रोडिक्शन समझ सकते हो। अपने जो रैंक विथ में आपके जो कॉलेजेस आ रहे हैं, चाहे ऑल इंडिया काउंसलिंग हो चाहे स्टेट काउंसलिंग हो, उनकी जो टेक्निकलिटीज़ है उनको समझ के काउंसलिंग में एक अच्छा डिसीजन लेके एक अच्छा कॉलेज पा सकते हो अपने किसी भी रैंक पे या मार्क्स पे। तो इन्हीं सब बातों के साथ आज की वीडियो को मैं एंड करता हूँ। मेरा नाम है Prateek Singh. I thank you so much for watching and all the best for your NEET counselling.